इस लेक का निर्मान एक अजन नब्वे में गंण टेक की राजकुमारी और पाठाण की राजा सिद्राज जेसे की मादा मिन्यर दोगी द्वरा करा गया तो यहाँ पर इस तरह के 520 मंदिर बना गया थे तो मरा अठाव द्वरा यहां मुंसरी माता का मंदिर बनाया गया थे और सुरू करते हैं आज की स्टूडियो को कि अब हम लोग पहुंच चुके हैं मुंसर लेक अब मेरे पीचे दिख सकते हो इस लेक का निर्मान एक 1990 में करना टेक की राजकुमारी और पाठाण की राजा सिद्राज जेसे की माता मिन्यर दोगी द्वरा कराया गया था यह लेक 220 याड और तुडाकर में बनाया गया है मरा ठाओ द्वरा यहां मुंसरी माता का मंदीर बनाया गया है वहाँ पर एक पत्थरों की नकासे से भली पड़ी हुई है यह लेक एक संखिया मंदीर के आकार में बना हुआ है पच्चिम से एकत्रित होकर सुरंगों के माध्यम से पानी लेक के अंदर पहुचता है यहां 520 से ज़्यादा छोटे बड़े मंदीर थे उन में से फिलाल अभी 300 या कुछ मंदीर बचे है बाकी के ज़्यातर मंदीर डिश्ट्रॉय हो चुके है यहां सभी मंदीरों में एक बेल लगा गई थी जो कि दोरी अतारक से कनेक्टिक था मुख्य मंदीर से और जब मुख्य मंदीर से बेल बज़ा जाती थी तो सभी मंदीरों में एक साथ बेल बज़ती थी 2015 में गुजरात के मंत्री पुपंद्र सीचुडासमा ने पारतिय पुरतत्व सर्विक्षन टीम के साथ मलव लेक और मुंसल लेक को पुरतत्विक स्थलों के रूप में विक्सित करने का प्रस्ताव रखा सन 2016 में टीम AISI ने साइट मिलिन डलर रूपिय लेक के जिन्यद्वार के लिए दिये मुंसल जिन्यद्वार के लिए दिये